वेलकम प्रेंट्स एक वापी से सौज करता हूँ मैं आप लगो का अपने चैनल लोन हेल्फ इंडिया में और आज के इस वीडियो में हम लोग एक अप्लिकेशन के उपर में डिसकस करने वाले हैं काफी अप्लिकेशन के उपर मैं पहले से ही वीडियो लेकर आता रहा हूँ तो अगर आप हमारे चैनल पर नहे हैं और लोन रिलिकेट अगर आपको हैल्प चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्पल भी नहीं भूलिएगा साथी में बेल अकूं को प्रेस कर दिए आज के इस वीडियो में दोस्तों बात करने वाले हैं स्मार्ट कैश लोन एप्लिकेशन के उपर में क्या इसे आपको लोन मिलेगा लोन नहीं मिलेगा यह दावा करती है आपको सचाई के सच्चाई के बारे में बता देना चाहूंगा और अगर आपने अभी तक इस application को अपने phone में download नहीं किया है या अगर आप phone में download करने वाले हैं तो आप इस application को अपने phone में भी download नहीं किजे क्यों नहीं किजे यह application 110% Chinese application है यहाँ पे आपके data को leak होने के साथ साथ आपकी privacy भी leak हो सकती है बड़े बड़े आपको blackmailers यहाँ आपको blackmail करते हुए दिखाई देंगे इससे आपको future में काफी problem आएगी और loan के नाम पे आपके साथ scam हो जाएगा जी हाँ दोस्तो इसी लिए इस scam से अगर आप लोग बाहर आना चाहते हैं मेर चैनल आपके लिए हमेशा इहां पर स्थावत करता है loan help इंडिया की scam से कैसे बहार निकले तो इसके लिए आपको दोस्तों क्या करना होगा मैं आपको कुछ steps बताने वाला हूँ वीडियो में तो उस steps तो follow करके आप इस scam से या इस loan के चकर से बहार निकल सकते हैं अगर आपको loan मिला हो तो भी loan नहीं मिला हो तब भी आपको अपने हिसाब से फूरी inquiry करनी चाहिए थी और आपने एदम सही जगा प्यार के inquiry की है तो मैं बताऊंगा कि इसका आपको एक रुप्यावी वापस नहीं देना होगा और नहीं देना ही है अगर आप लोग वापस नहीं के तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आपको प्रेस करना विल्कु भी नहीं भूलेगा और एक बात और मैं आपको यह पर डिसकस कर देना चाहता हूं जो आप लोगों को जाना बहुत ज़्यादा है वह बात यह है कि जब आप application को install करते हैं तो आप अपनी contact की permissions को delete इसी लिए कीजें ताकि future में फिर आपका further यह app data hacking नहीं कर सके और साथ ही साथ में आपको और ज़्यादा नुपसान नहीं पहुंचा सके नेक्स step में यह लोग क्या करते हैं कि आपके whatsapp को target करते हैं और whatsapp में message करके आपको blackmail करते हैं आपकी गंदी photos edit के हुए भेज देते हैं तो इसके लिए आप अपने जो भी contact से उनके लिए एक status या message लगा दिजिए कि आपके साथ ऐसा ऐसा blackmail हो रहा है या कोई prod हो चुका ह कुछ company या कोई आदमी आपके साथ बड़ा prod करना चाहता है और आपकी photos को लोगों को भेज रहा है गंदी photos को edit करके तो अगर उनके साथ कुछ होता है उनके पास भी आपका photo जाता है तो उसको ignore करें और साथी में उसको block करें जिस नंबर से करें यह जानकारी अगर आप ल पूरी तरह से ignore करना है ना ही आपको message का reply करना है ना ही call का reply करना है यह दोनों चीजों को आपको सकती से follow करना होगा अगर आप इस application के बड़े scam से बाहर आना चाहते हैं तो अगर follow नहीं कर पाते हैं तो फिर आप क्या कीजिए अपना number ही बंद कर दिए 15-20 दिनों के लिए और उसके बाद भी आपको देखने के लिए मिलेगा कि application से आपको हमेशा हमेशा के छुटकारा मिल चुका है और यह application of future में आपको कभी भी दोस्तों तंग नहीं करेगे इसी के साथ अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगो तो वीडियो को like करना बिल्कुल भी नहीं